हेलो दोस्तों, क्या आपके tail bone में पेन है या कभी आप जब हार्ड सरफेस पे बैठते हैं तो बहुत तेज़ दर्द होता है? यदि हाँ तो ये वीडियो आप पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए और आपके tail bone में या कमर के निचले हिस्से में होने वाला पेन पूरी तरह ठीक हो जाएगा। हेलो दोस्तों, ऑर्थोपेडिक से जुड़े विभिन्न वीडियोज़ की श्रृंखला में एक बार फिर हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों, ऑर्थोपेडिक में एक सबसे कॉमन प्रॉब्लम जो हमारे यहाँ डे टू डे ओपीडी में हम लोग देखते हैं वो होती है tail bone में पेन, यानी कूल्हे की या कमर की वो सबसे नीचे वाली हड्डी जिस पे कि जब हम बैठते हैं तो तीव्र दर्द होता है। ज़्यादातर महिलाएं मेरे पास इस प्रॉब्लम के लिए आती है, लेकिन पुरुषों में भी ये प्रॉब्लम बहुत कॉमन है। जब भी वो किसी हार्ड सरफेस पे बैठते हैं या लंबे सफ़र में कहीं ट्रैवलिंग करते हैं तो tail bone में बहुत तेज़ दर्द होने लग जाता है। मेडिकल की भाषा में दोस्तों इसको coccydynia कहते हैं। coccydynia इसको ऐसे कहते हैं क्योंकि जो नीचे की जो सबसे नीचे वाली हमारी हड्डी होती है इसे कॉसिक्स कहा जाता है। तो कॉसिक्स में जो भी पेन होता है उसे coccydynia कहते हैं। तो दोस्तों आज हम इस पेन के बारे में विस्तार से बातें करेंगे कि ये पेन क्यों होता है, किस किस कारणों से इस पेन के में बढ़ जाता है और कैसे इसका इलाज किया जा सकता है। सबसे कॉमन प्रॉब्लम जिसकी वजह से कि coccydynia स्टार्ट होता है वो होता है कि जन्मजाति जो आपकी जो हड्डी है उसकी जो शेप है वो बाकायदा सर्कुलर या राउंड शेप ना होकर एक एक्यूट एंगल पे मुड़ी हुई होती है। इसकी वजह से ऐसे लोग जिनके की जो कॉसिक्स की शेप है वो प्रॉपरली नहीं होती, जब भी वो किसी हार्ड सरफेस पे बैठते हैं तो अचानक से उनकी जो tail bone होती है उसमें शार्प दर्द होता है। ऐसे में ऐसे लोगों के साथ कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं कर सकते क्योंकि जन्मजाति उनकी हड्डी बेंड खाई हुई है। ऐसे में जब वो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर उन्हें एक्सरे कराने की सलाह देते हैं। एक्सरे पर अगर बोन की शेप टेढ़ी हुई आती है तो उन्हें ring cushion लेने की सलाह दी जाती है। ring cushion एक डोनट की जैसा एक स्ट्रक्चर होता है, रिंग जैसा स्ट्रक्चर होता है, जिसमें कि जब वो बैठते हैं तो जो सर्कुलर बीच का पोर्शन है, जो tail bone है, वो हार्ड सरफेस को टच नहीं करती और उसकी वजह से जो पेन है वो कंट्रोल में आ जाता है। दूसरी सलाह जो coccydynia के पेशेंट्स को हम कॉमनली देते हैं वो उनको सलाह देते हैं कि उन्हें sitz bath यूज़ करना चाहिए। sitz bath में दोस्तों क्या करना होता है कि जो गर्म पानी का जो टब है उसमें आपको बैठना है और 20 से 30 मिनट मॉर्निंग और इवनिंग में सिकाई करनी है। सेम ऐसा ही sitz bath पाइल्स के पेशेंट्स को भी कहा जाता है, तो आपने हो सकता है अपने घर में ऐसा देखा भी हो। तो sitz bath और ring cushion इसके जो coccydynia के पेन के सबसे महत्वपूर्ण इलाज हैं। दूसरे कैटेगरी के पेशेंट दोस्तों coccydynia में वो आते हैं जो कि किसी चोट लगने की वजह से उनके tail bone में पेन स्टार्ट होता है। चोट लगने की वजह हो सकती है कि आप सीढ़ियों से फिसल के गिर गए और सीधे आप ऊपर से नीचे आके गिरते हैं तो हार्ड सरफेस आपके कूलों पे टच कर जाती है, जिससे कि tail bone की इंजरी हो जाती है और पेशेंट को चलने में या फिर लेटने में तो इतनी दिक्कत नहीं होती, लेकिन वो हार्ड सरफेस पे नहीं बैठ सकता या बैठता है तो उसे थोड़ा सा टेढ़ा होकर बैठना पड़ता है।
ऐसे लोग जब हमारे पास एक्सरे कराने आते हैं तो हम एक्सरे करते हैं तो उनकी बोन या तो हल्का सा फ्रैक्चर दिखाती है या कभी-कभी हल्की सी मुड़ जाती है। दोस्तों, tail bone की पेन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वो इतनी डीप होती है कि वहाँ पर किसी तरह का प्लास्टर लगाना या किसी तरह की ट्यूब लगाना तो संभव हो ही नहीं पाता। इसलिए उन लोगों को हम कुछ खास परहेज करने की सलाह देते हैं। पहले तो उन्हें दर्द की कुछ दवाइयाँ दी जाती है ताकि जो वहाँ पे जो दर्द और सूजन है वो कम हो सके। दूसरा, जैसा कि मैंने tail bone के पहले वाले सेशन में बताया कि हम उन्हें ring cushion की सलाह देते हैं। अगर वो ऐसे किसी जॉब में है जहाँ उन्हें लंबे समय तक बैठना पड़ता है, जैसे वो बैंक में काम करते हैं या गवर्नमेंट टीचर हैं या फिर अकाउंटेंट हैं, तो उन्हें ring cushion को अपने साथ कैरी करना पड़ता है। उन्हें इस बात का ध्यान रखना होता है कि किसी भी जगह हार्ड सरफेस पे बैठना अवॉइड करें और जब सोएं तो भी सीधे ना होके करवट लेके ही सोना चाहिए। दूसरा, पानी को गुनगुना करके बहुत ज़्यादा गर्म पानी ना करें और उसमें सुबह से शाम 20 मिनट बैठना होता है। सुबह 20 मिनट और शाम को 20 मिनट बैठने से tail bone के अंदर पानी जाके उसकी सिकाई करता है और उसे tail bone ke pain से निजात मिल जाती है। तो दोस्तों, ये प्राइमरी ट्रीटमेंट है जो ज़्यादातर tail bone के पेशेंट्स में असरदारक होता है। कभी-कभी ये होता है कि इन दवाइयों से और परहेज़ से कोई फ़ायदा नहीं होता, तो हम सेकंड स्टेज के ट्रीटमेंट के बारे में विचार करते हैं और जो होता है इंजेक्शन थेरेपी। इसमें tail bone के अंदर एक स्टेरॉइड इंजेक्शन लगाया जाता है और उस इंजेक्शन की वजह से वहाँ पे सूजन कम हो जाती है और काफ़ी सारे लोगों का पेन ख़त्म हो जाता है। कभी-कभी रेयरली कुछ ऐसे पेशेंट हमारे समक्ष आते हैं कि जिनके अंदर इंजेक्शन से, दवाइयों से और किसी भी तरह की फिजियोथेरेपी से भी कोई फ़ायदा नहीं होता, तो ऐसे में tail bone को एक्सीजन थेरेपी से कॉक्सिक्स को हटा दिया जाता है और इस प्रकार से इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। लेकिन ऐसा बहुत ही कम होता है, सालों में कभी एक दो बार ही हमें इस सर्जरी को परफॉर्म करना पड़ता है। तो ज़्यादातर पेशेंट्स फिजियोथेरेपी से, sitz bath से और ring cushion यूज़ करने से ही ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, कभी-कभी मैंने ऐसे रेयर केस भी देखे हैं जो कुछ दिनों पहले मेरे पास एक सज्जन संपर्क में आए थे जो कि tail bone ke pain से 2-3 साल से परेशान थे और एक्सरे कराने पे सब कुछ नॉर्मल आता था। जब उन्हें हम लोगों ने उनको एमआरआई कराने की सलाह दी तो 3 टेस्ला उन्होंने एमआरआई कराई। मेरा एमआरआई का एक वीडियो है जो आप देख सकते हैं कि एमआरआई कैसे और कब करवानी चाहिए। तो जब हमने उनकी एमआरआई कराई तो पता चला कि उनकी जो tail bone थी उसमें इन्फेक्शन था, जिसे मेडिकल की लैंग्वेज में ऑस्टियोमाइलाइटिस कहते हैं। तो इस टीबी के इन्फेक्शन की वजह से उनकी tail bone में पेन हो रहा था। तो अगर आपके tail bone में पेन 2 से 3 महीने या उससे भी ज़्यादा समय से बरकरार है तो सीधे ही इस पेन को ignore कर देना ठीक नहीं है। ऐसे में आपको अस्थि रोग विशेषज्ञ ऑर्थोपेडिक सर्जन की सलाह लेनी चाहिए और अगर वो रिकमेंड करें तो एक्सरे, एमआरआई या ब्लड टेस्ट करवा लेने चाहिए, क्योंकि इन्फेक्शन की वजह से भी tail bone में पेन हो सकता है। इन्फेक्शन से होने वाले tail bone ke pain को सामान्य tail bone pain से ऐसे डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है कि जो इन्फेक्शन का पेन है उसमें चटके चलने जैसी, जैसे कोई मवाद हो जाती है वैसी फीलिंग आती है। और दूसरा, पोजीशन बदलने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यानी कि वो पेशेंट बैठे, खड़े या चला रहे किसी भी पोजीशन में रहेगा तो उसके tail bone में लगातार पेन होता रहता है।
और साथ में अगर वो ब्लड टेस्ट कराता है तो डब्ल्यू बी सी काउंट बढ़ा हुआ आता है, ई एस आर उसकी बढ़ी हुई आती है और हो सकता है उसकी कोई ऐसी हिस्ट्री भी हो जिसमें कि वो किसी टीबी के पेशेंट के कांटेक्ट में आया हो, तो टेल बोन की टीबी भी एक इन्फेक्शन है जो ऐसा हो सकता है। तो दोस्तों, ये थी संक्षिप्त में जानकारी टेल बोन ke pain के बारे में। क्या आप लोगों को भी कॉसिक्स की या टेल बोन ke pain की प्रॉब्लम है तो आप हमारा ऑनलाइन कंसल्टेशन प्रोग्राम यूज़ कर सकते हैं। इसमें निर्धारित शुल्क देकर आप मुझसे सीधे बात कर सकते हैं, अपने एक्सरे और एमआरआई शेयर कर सकते हैं और मेरे से इसके बारे में डिटेल जानकारी ले सकते हैं। जो लोग टेल बोन ke pain से बचना चाहते हैं उन्हें मैं यही सलाह दूंगा कि आप अगर सिटिंग प्रोफेशन में हैं तो जहां तक हो सके नरम गद्दी का उपयोग करें, हार्ड सरफेस पे कम से कम बैठें, ट्रैवलिंग करते वक्त ध्यान रखें कि ऐसे वाहन का उपयोग करें कि उसमें अच्छे शॉक एब्जॉर्बर हों ताकि दचके या झटका ना लगे, क्योंकि हार्ड सरफेस पे झटका लगने से टेल बोन का पेन होने का चांस रहता है। किसी भी ऐसी जगह जहाँ पानी वानी भरा हो, यहाँ पे फिसलने वाली जगह पे जाना अवॉइड करें, क्योंकि फिसलने की वजह से आपके टेल बोन में इंजरी हो सकती है। तो दोस्तों, ये सब जानकारी थी टेल बोन के बारे में। अगर आपको भी इसी प्रकार से ऑर्थोपेडिक की कोई और समस्या है जिसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो हमारे कमेंट सेक्शन में उसका उल्लेख करें। हम पूरा प्रयास करेंगे कि उसका वीडियो लाके और आपको उसके बारे में जानकारी देंगे। धन्यवाद दोस्तों।